और ध्यान साधना में गहराई में जाने के लिए अपने को जो पक्के दृष्टिकोण रहते हैं, सालों साल रहते पक्के दृष्टिकोण, वो बनाए रखते हैं कोई कोई लोग। और वह ऐसे पक्के दृष्टिकोण या मिथ्या दृष्टिकोण रहने वाले व्यक्ति कभी भी आध्यात्मिक जीवन के गहराई में जा नहीं सकते, या तो ध्यान साधना के गहराई में जा नहीं सकते हैं। तो इसीलिए ये जो पक्के दृष्टिकोण है, मिथ्या दृष्टिकोण, वो जल्दी से जल्दी पॉजिटिव थॉट में ट्रांसफॉर्म करना है, परिवर्तित करना है। तो उसी से क्या होता है, अपने स्मृति का विकास होता है और आध्यात्मिक जीवन के गहराई में जा सकते हैं। तो ये जो गाथा है धम्मपद की, अंधभूति ए लोगो तनुकेत विपुसती, जो बहु, ये जो जग है, जगत में रहने वाले लोग, इसे भगवान बुद्ध ने अंधे लोग कहे हैं। और इसमें से बहुत थोड़े लोग धम्म की ओर, आध्यात्मिकता की ओर बढ़ते हैं और बाकी तो भौतिक जीवन में रहते हैं। क्योंकि जिसके पास ये पक्का दृष्टिकोण रहता है, मिथ्या दृष्टि रहते हैं, वो आध्यात्मिक जीवन की तरफ़ बढ़ नहीं सकते हैं। यदि बढ़े तो भी कुछ प्रगति कर नहीं सकते हैं। तो इसलिए पक्का दृष्टिकोण जो रहता है, मिथ्या दृष्टि आध्यात्मिक जीवन के लिए बहुत ही हानिकारक रहती सिद्धार्थ को पैंतीसवें साल में, उनका जब पैंतीसवें साल की आयु जारी थी, तब उनको सम्यक संबोधि प्राप्त हो गई। तो सबसे पहले उन्होंने धम्म चक्र परिवर्तन किया। उनके साथ बाकी के साठ और Arhant थे और सभी को, यानी समूचे दुनिया में धम्म प्रचार के लिए उन्होंने उनको भेज दिया। और भगवान बुद्ध खुद उरुवेल कश्यप के पास गए सबसे पहले। तो उरुवेल कश्यप के पास अग्निशाला थी। भगवान बुद्ध ने उनको रिक्वेस्ट किया कि मैं आपके यहाँ रुकना चाहता हूँ। तो उरुवेल कश्यप को लगा ठीक है, क्योंकि उनके वो जो अग्निशाला थी वहाँ पे एक नागराज रहता था।
तो ये उरुवेल कश्यप ने बोला कि यहाँ पे एक नाग है, वो बहुत ही सताता है, हानि कर, करता है लोगों की। तो आप नहीं रहे तो ठीक है अग्निशाला में, लेकिन भगवान बुद्ध कहते हैं ठीक है मैं रहूँगा यहाँ पे। तो भगवान बुद्ध उस दिन अग्निशाला में रह गए और ध्यान साधना के गहराई में चले गए, समाधि की अवस्था में चले गए। तो नागराज वहाँ पर आता है और देखता है कि ये जो शास्ता है गहराई के ध्यान साधना में, समाधि की अवस्था में, और वो खुद उनकी पूजा करने लगता है, पूजा में तल्लीन हो जाता है वो नागराज भगवान बुद्ध की। तो ये उर्वेल कश्यप और उनके शिष्यों को लगा आज शायद रात में भगवान बुद्ध को कुछ तो हानि हो चुकी होंगी। वो बहुत ही उत्साह, उत्सुकतावश वहाँ पे जाके देखने लगे। तो देखते हैं तो नागराज उनकी पूजा कर रहा था भगवान बुद्ध की। वो बहुत ही उत्साह उनके मन में आश्चर्य निर्माण हो गया, हक्का बक्का हो गए वो सभी देखने के बाद। ये तो नागराज उनकी पूजा कर रहा है। लेकिन उर्वेला काश्यप मानने के लिए तैयार नहीं था। पक्का दृष्टिकोण, मिथ्या दृष्टिकोण उसके चित्त में था। और उर्वेला काश्यप कहता है मेरे जैसा Arhant कोई भी नहीं है। ऐसा व्यक्त करता है कि मेरे जैसा Arhant कोई भी नहीं है। तो भगवान बुद्ध ने सुन लिया सिर्फ, और बाद में उस रात दूसरे दिन भगवान बुद्ध जंगल में चले गए। और जंगल में जाने के बाद वो जंगल जगमगाता था प्रकाश से, समूचा जंगल प्रकाशित हो गया, क्योंकि भगवान बुद्ध को वहाँ पे मिलने के लिए देवतागण आए थे और इसीलिए वो पूरा जंगल जगमगाता था प्रकाश। ये जो उर्वेला काश्यप देखता है कि पूरा जंगल जगमगाता रहा है, तो भी वो मानने के लिए तैयार नहीं। वो कहता है मेरे जैसा Arhant कोई भी नहीं है।
तो वहाँ पर उर्वेला कश्यप को मिलने के लिए राजा प्रसेनजित और उनका मंत्रिमंडल आने वाला था। तो उर्वेला कश्यप के चित्त में ऐसा लगा, यदि यहाँ पर भगवान बुद्ध ठहरे तो मुझे महत्व कम मिलेगा। ऐसा एक भाव उसके चित्त में निर्माण हो गया। और वो भाव भगवान बुद्ध ने जान लिया कि इसके चित्त में मेरे बारे में ऐसा ऐसा विचार आ रहा है। तो भगवान बुद्ध वहाँ से दूर चले गए, दूर दूसरी तरफ़ चले गए। फिर राजा प्रसेनजीत, उनका मंत्रिमंडल वहाँ पर आ गया। उनका उर्वेला काश्यप ने स्वागत किया, चर्चा हो गई, संवाद हो गया और वो चले गए। फिर बाद में भगवान बुद्ध आ गए और उर्वेला काश्यप भगवान बुद्ध को कहता है, यानी यहाँ पे राजा प्रसेनजीत और उनका मंत्रिमंडल आया था, आप यहाँ पर ठहरना चाहिए था। तो भगवान बुद्ध ने तुरंत कहा, मैं यदि यहाँ पे ठहरा तो आपका महत्व कम हो जाएगा। ये भाव तुम्हारे चित्त में आया था कि नहीं? तो वो ये सुनने के बाद उसने जान लिया, यानी मेरे मन में कौन से विचार है इनको मालूम है। तो भी वो कहता है मेरे जैसा Arhant कोई भी नहीं है। तो ऐसे पक्का दृष्टिकोण उसके चित्त में था, मिथ्या दृष्टि थी। भगवान बुद्ध वहाँ पर नौ दिन ठहरे अग्निशाला में, लेकिन वो बात करने के लिए भगवान बुद्ध से कोई तैयार ही नहीं था, चर्चा करने के लिए भी नहीं था। तो भगवान बुद्ध ने उर्वेला काश्यप को कहा, आप तो Arhant भी नहीं है या तो Arhant के मार्ग पर भी आप नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आपका स्रोत जल रहा है, चक्षु जल रहा है, घ्राण जल रहा है, जिह्वा जल रहा है, स्पर्श जल रहा है, तो आप कैसे Arhant हो? और बाद में क्या हो गया, वो प्रभावित हो गया उर्वेला काश्यप और भगवान बुद्ध के चरण छू लिए और भगवान बुद्ध को उसके पूरे शिष्य, पाँच सौ शिष्य थे और वो सभी भगवान बुद्ध को शरण गए।
यानी जब तक अपने पास मिथ्या दृष्टि होती है, वो स्व होता है अपने चित्त व्यक्तिमत्व में, और उसी लिए आध्यात्मिक जीवन की तरफ़ अपन बढ़ नहीं सकते हैं, ध्यान के गहराई में भी जा नहीं सकते हैं। बाद में भगवान बुद्ध बहुत ही स्मृति का पालन करते हुए राजगृह गए। राजगृह जाने के बाद वहाँ पे सभा जारी थी। राजा बिंबिसार और उनका सभी मंत्रिमंडल वहाँ पर उपस्थित थे। और वहाँ जाने के बाद ये जो बहुत बड़ी तादाद में लोग वहाँ पर आए थे और सबसे आगे वहाँ पर भगवान बुद्ध और उरुवेला काश्यप बैठे थे। उनकी तरफ़ देखने के बाद लोगों के मन में ये भाव आ गया, ये भाव निर्माण हो गया कि इन दोनों में से गुरु कौन है और शिष्य कौन है। तो लोगों के चित्त में क्या विचार चल रहा है ये भगवान बुद्ध ने जान लिया। और भगवान बुद्ध कहते हैं उरुवेला काश्यप को, आपने अग्नि पूजा क्यों छोड़ दी? तो उरुवेला काश्यप खड़ा हो गया और भगवान बुद्ध के चरण स्पर्श किया और उसने कहा, उरुवेला काश्यप ने, मेरे गुरु भगवान बुद्ध है और मैं उनका शिष्य हूँ। तो बाद में सारिपुत्र और महामोग्गलायन ये संजय बेल्टी पुत्र के शिष्य थे और उनके पास वो दूसरे समय पे उनके पास गए और वहाँ जाने के बाद, यानी अश्वजीत की मुलाकात होने के बाद गए उनके पास वो दोनों, और उन्होंने जाकर संजय बेल्टी पुत्र को कहा कि हम भगवान बुद्ध के पास जाना चाहते हैं और आप भी हमारे साथ चलिए। संजय बेल्टी पुत्र पक्के दृष्टिकोण वाला व्यक्ति था और वो कहता है, मैं यहाँ पर शिष्य हूँ, मैं यहाँ पर गुरु हूँ और वहाँ पर जाके मैं शिष्य बनना नहीं चाहता।
ऐसा पक्का दृष्टिकोण उसके चित्त में था। तो सारिपुत्र और महामोगलान कहते हैं, उनको उसने एक प्रश्न पूछा संजय बेल्टी पुत्र ने, इस जगत में बुद्धिमान लोग कितने हैं और मूर्ख लोग कितने हैं? तो सारिपुत्र और महामोगलान कहते हैं, शायद इस दुनिया में 97 परसेंट मूर्ख है और तीन परसेंट लोग बुद्धिमान है। तो संजय बेल्टी पुत्र कहता है, जो बुद्धिमान लोग हैं उनको भगवान बुद्ध की तरफ़ जाने दो और जो मूर्ख लोग हैं मेरे पास रहने दो। फिर बाद में वो गया नहीं है, उसके सभी शिष्य सारिपुत्र और मोगलायन के साथ भगवान बुद्ध की तरफ़ चले गए और उसका विपाक क्या हो गया, उस संजय बेल्टी पुत्र को चित्त पर विपाक हो गया और उसको अटैक आ गया और उसको उसमें देहांत हो गया, मृत्यु हो गई। तो इंसान को क्या है, मौत पसंद है, लेकिन बुद्ध को स्वीकार नहीं कर सकते जब पक्का दृष्टिकोण मिथ्या दृष्टिकोण जब रहता है चित्त में, ऐसा पक्का दृष्टिकोण का विपाक होता है। एक व्यापारी था और वो व्यापार करने के लिए दूसरे प्रांत में चला गया। एक रात उसके घर में कुछ डकैत लोग आ गए और उन्होंने डकैती कर, कर लिए और घर, ये व्यापारी का छोटा लड़का था, वहाँ पे रहता था, लेकिन वो आग के पहले ही बाहर चला गया। तो बाद में वो व्यापारी घर को आ गया, वापस आ गया। तो उसको लगता है, उसके चित्त में लगता है उसको कि मेरा लड़का मर गया होगा, लेकिन उस रात उनका लड़का उनको मिलने के लिए आ गया और रात के बारह बजे से सुबह चार बजे तक उसके द्वार पर दस्तक देने लगा, लेकिन पिताजी ने, उस व्यापारी ने द्वार खोला ही नहीं। क्यों नहीं खोला? क्योंकि उसको लगता था मेरा लड़का मर चुका है। यह ऐसा अहम था, पक्का दृष्टिकोण था। और जब पक्का दृष्टिकोण जब रहता है तो सत्य को स्वीकार नहीं कर सकता है व्यक्ति।
और इसीलिए मिथ्या दृष्टि या पक्का दृष्टिकोण रहने से अपन ध्यान साधना के गहराई में जा नहीं सकते हैं। एक दिन श्रावस्ती में एक ब्राह्मण आया, उसका नाम शुभ मानवक था और उस शुभ मानवक का ब्रह्मा के ऊपर विश्वास था। ये भी उसकी एक पक्की धारणा थी। शुभ मानवक ने सुना था कि श्रावस्ती में बहुत सारे Arhant रहते हैं, तो इसलिए वो श्रावस्ती में आ गया, मित्र के घर को आ गया और मित्र को कहता है मुझे सत्संग करना है। तो उसका मित्र शुभ मानव को कहता है तुझे सत्संग करना है तो जेतवन में जहां जहां पर भगवान बुद्ध है और उनके साथ सत्संग। शुभ मानवक जेत, जेतवन में पहुंचा, बुद्ध को अभिवादन करके एक और बैठ गया। बुद्ध ने शुभ मानवक को प्रश्न पूछा, लकड़ी और घास की अग्नि से उत्पन्न हुआ हुए हुई आग क्या ज्यादा तेजस्वी रहती है और इससे भी ज्यादा कोई तेजस्वी आग है? ऐसा प्रश्न पूछा। तो शुभ मानवक भगवान बुद्ध को कहता है, लक, ये जो घास और लकड़ी की जो भी अग्नि है वो बहुत ही तेजस्वी है, ऐसा उसने कहा। लेकिन भगवान बुद्ध कहते हैं कि जो इससे भी ज्यादा तेजस्वी ऐसी अग्नि है कि जो जो भिक्षु क्या करता है, अकुशल मनोवृत्ति से, अकुशल मनोवृत्ति मनोवृत्ति और प्रीति और सुख में विहार करता है, और वो जो तेजस्वीता प्राप्त करता है ध्यान साधना से, पहले ध्यान साधना से, चार रूप ध्यान साधना से और चार करता है, वही तेजस्वीता अग्नि से भी ज्यादा तेजस्वी होती है। तो ये शुभ मानवक ने सुनने के बाद बहुत प्रभावित हो गया। He was impressed deeply, बहुत ही प्रभावित हो गया।
तो शुभ मानव ने भगवान बुद्ध को पूछा, क्या ब्रह्मलोक का रास्ता जानते हो? तो भगवान बुद्ध ने शुभ मानव को कहा, मैत्री, करुणा, मुदिता और उपेक्षा, ये उस विस्तार पूर्वक बताया। और यही ब्रह्म विहार की अवस्था है। ये सुनने के बाद शुभ मानवक बहुत ही प्रसन्न हो गया और उसने कहा भगवान बुद्ध से, मैं आज से आपका अंजलिबद्ध शिष्य बनना चाहता हूं। और तीन प्रदक्षिणा भगवान बुद्ध को करके बहुत ही श्रद्धा पूर्वक श्रावस्ती की ओर बढ़ने लगा, जाने लगा। वो दोपहर का समय था, बहुत ही प्रसन्न था, उसके चेहरे पर बहुत ही मुस्कान थी, प्रसन्नता थी। और श्रावस्ती की तर, तरफ से जेतवन की तरफ जानुसुनी नाम का ब्राह्मण आ रहा था, उसके रथ में बैठकर। उसके रथ को सात घोड़े थे और वो जेतवन की तरफ आ रहा था। तो शुभ मानवक को कहता है कि आप भगवान बुद्ध की प्रज्ञा को जानता है क्या? तो शुभ मानवक कहता है, भगवान बुद्ध तो देव और मनुष्य के शास्ता है, विद्या और आचरण से संपन्न है और वो सम्यक संबुद्ध है, तो मैं उनकी प्रज्ञा को क्या जानता हूं? ये सुनने के बाद जानुसोनी ब्राह्मण मन में बुद्ध के बारे में प्रचंड श्रद्धा निर्माण हो गई, असीमित श्रद्धा निर्माण हो गई बुद्ध के बारे में जानुसोनी के मन। तो उसने उस रथ से नीचे उतर के हाथ जोड़कर जेतवन की तरफ, भगवान बुद्ध की तरफ जाने लगा। और वहां जाने के बाद भगवान बुद्ध को अभिवादन किया उसने, और उसके चित्त में विचार आ गया कि ये जो प्रसेनजित राजा है कितना सौभाग्य सौभाग्यशाली है कि जब चाहे उनके राज्य में सम्यक संबुद्ध है और उसके चित्त में जब भी विचार आता है भगवान बुद्ध को मिलके जा, मिलने के लिए जाने का, तब वो भगवान बुद्ध की तरफ मिलने के लिए जा सकता है। यानी कितना सौभाग्यशाली राजा प्रसेनजीत है, ऐसा भाव उसके चित्त में आ गया।
तो बाद में वो जानुसुनी ब्राह्मण भगवान बुद्ध कहता है, मैं अंजलि बद्ध आपका शिष्य हूँ और समूचे जीवन के अंत तक मैं आपका शिष्य बनना चाहता हूँ। और वो वापिस श्रावस्ती की तरफ़ चला गया। तो हम भी कितने सौभाग्यशाली है, कितने महान हैं कि बुद्ध का वचन सुन सकते हैं, उसका चिंतन कर सकते हैं और संघ का जो सानिध्य है हम ले सकते हैं। इस त्रिरत्न बौद्ध महासंघ के वजह से हम संघ का भी अनुभूति कर सकते हैं, बुद्ध के वचन को अपने हृदय में उतार सकते हैं और धम्म का आचरण करके आध्यात्मिक जीवन के गहराई तक जा सकते हैं। रूप ध्यान साधना, अरूप ध्यान साधना का अनुभूति ले सकते हैं। तो ये कितना महान बुद्ध का धम्म है और बुद्ध का संघ है। तो इसमें हम अनुभूति लेकर हमारे जीवन में हम धन्य हो सकते हैं और बुद्ध की राह पर शीघ्र गति से चलकर धम्म की अनुभूति ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ठहरता हूँ। आदरणीय।